Hello everyone, I am Ramesh Nishad and I welcome you all on behalf of Abhipsa Abhipsa team and I hope कि आपकी पढ़ाई बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से चल रही होगी एंड परीक्षा का डर आपको काफ़ी सता रहा होगा, लेकिन आपको परीक्षा से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको मन से हार मानने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मन के हारे हार है और मन के जीते जीत। इसी विश्वास के साथ आप चलिए कि आपकी जो परीक्षा है, आपकी जो एग्ज़ाम है, वो एक युद्ध क्षेत्र की क्षेत्र की तरह है और उस युद्ध में आपको विजय हासिल करनी है, आपको जीत हासिल करनी है और इसी जीत के विश्वास के साथ आप आगे बढ़िए और पढ़ाई को कंटिन्यू जारी रखिए। और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक सैंपल पेपर जिसके थ्रू हम जानेंगे कि आपके जो एग्जाम के जो पेपर है वो कैसे और किस तरह से आएंगे और आप उसका आंसर कैसे देंगे, कैसे आप लिखेंगे। तो उससे पहले हम जान लेते हैं कि उससे पहले हमें किन किन चीज़ों को ध्यान रखना है। सबसे पहले बात ये है कि आप एग्ज़ाम दिलाने वाले हो और ये आपकी लाइफ की एक अच्छी सी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्ज़ाम है और इस, इस एग्ज़ाम के लिए ज़रूरी है कि आप अपने हेल्थ का ध्यान रखिए, प्रॉपर तरीके से सोएंगे, प्रॉपर तरीके से आप खाना वगैरह खाएंगे और एग्ज़ाम से पहले आप जो भी चीज़ें हैं, इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जैसे पेन है, पेंसिल है, पेन कौन-कौन से, ब्लैक एंड ब्लू कलर के पेन्स है, पेंसिल है, स्केल है, ये सारी चीज़ें आप लेकर के जाएंगे प्रॉपर ड्रेस के साथ, आईडी कार्ड एंड स्कूल का यदि आईडी कार्ड है तो आईडी कार्ड लेकर के जाएंगे और साथ ही साथ आप एडमिट कार्ड लेकर के जाएंगे और इन चीज़ों के साथ आप समय से पहले आप वहाँ पे जाएंगे और वहाँ पे परीक्षा सेंटर में जाने के बाद आप बिल्कुल भी नहीं पढ़ेंगे, जितनी भी पढ़ाई करनी है आप घर से ही पढ़ करके जाएंगे, क्योंकि कई बच्चे होते हैं जो क्या करते हैं कि अपने साथ में बुक्स वगैरह लेकर के जाते हैं, पेन जो भी है, कॉपी वगैरह लेकर के जाते हैं और एग्जाम हॉल में 10-15 मिनट के टाइम में भी इधर उधर पढ़ते रहते हैं और वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसे पढ़े, इसे पढ़े, इसे पढ़े। लेकिन इस तरह से आपको नहीं करना है, आपको अपने माइंड को रिलैक्स करना है, रिलैक्स देना है, क्योंकि आप अपने अपने माइंड को यदि आप रिलैक्स रखेंगे तो ऐसे में क्या होगा कि आपकी जो माइंड है वो अच्छे से काम करेगी, आप चीज़ों को अच्छे से याद रख पाएंगे और अच्छे से लिख पाएंगे। तो इस समय आपको क्या रखना है, उस समय आपको यही बातें ध्यान में रखनी है कि आप अपने माइंड को ज़्यादा से ज़्यादा हो सके एकदम रिलैक्स रखेंगे, तभी आप अच्छे से लिख पाएंगे। अब हम देख लेते हैं कि सैंपल पेपर आपके कैसे और किस तरह से आएंगे और आप उसका आंसर कैसे लिखेंगे। तो देख लेते हैं आपका जो class 10th का है तो उसमें आपको 3 घंटे के समय मिलेंगे और उसमें आपका मैक्सिमम जो मार्क है वो 75 का रहेगा English में, ठीक है। तो इस तरह से आपका क्वेश्चन आएगा, अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चंस, और इस तरह से क्वेश्चन नंबर 1 रहेगा जो कि 3 सेक्शन में डिवाइड रहेगा, section A, section B and section C. तो ये एक वैकल्पिक रहेगा जो कि कुछ इस तरह से क्वेश्चंस रहेंगे और इन क्वेश्चंस के आंसर आपको कैसे देने हैं उसको एक बार हम देख लेते हैं। जैसे कि ये क्वेश्चन है हमारा फर्स्ट और इसमें कहा गया है चूज द करेक्ट अल्टरनेटिव्स, यानी इसमें क्या करना है, किसी एक को सेलेक्ट करना होता है, किसी एक को चूज करना होता है। जैसे क्वेश्चन नंबर वन है, the head master gave a sinister look at naughty boy. अब ये हमारा क्वेश्चन है और क्वेश्चन में क्या दिया है, चार ऑप्शन दिया है, option A, option B, option C and option D. अब इनमें से कोई एक ऑप्शन सही है, जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए ये हमारा ऑप्शन जो है ये सही है, तो हम अब इसको कैसे लिखेंगे। अब ये सेक्शन ए का है, ठीक है, तो इसे हम कैसे लिखेंगे, तो यहाँ पे देखिए ये कुछ इस तरह से आपका जो है आंसर शीट रहेगा और इस तरह से आपके कॉलम बने होंगे। अब इसमें आपको क्या करना है, सबसे ऊपर में आप लिखेंगे यहाँ पे आंसर नंबर। आंसर नंबर कौन सा है, वन है, तो आंसर नंबर वन। अब आंसर नंबर वन का सेक्शन कौन सा है, ए है, बी है, तो जैसा ए है तो ए लिखेंगे, बी है तो यहाँ पे हम बी लिखेंगे, सी है तो सी लिखेंगे। तो आप चाहे तो इसको किसमें लिखेंगे, आप इसको ब्लैक पेन से लिख सकते हैं। अब इसके अंतर्गत कितने क्वेश्चन हैं, पांच क्वेश्चन है, तो यहाँ पे वन, यहाँ पे टू, यहाँ पे आप लिखेंगे थ्री और उसके बाद फिर फोर, उसके बाद आप फाइव, इस तरह से आप अंकित कर लेंगे। अब फर्स्ट का जो आंसर है वो कौन सा है, डी है, तो यहाँ पे आप लिखेंगे डी। अब डी का जो आंसर है वो क्या है, डी का जो आंसर है देख लेते हैं एक बार, एंग्री है, तो आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे आप लिखेंगे एंग्री। तो ये हमारा आंसर है। वैसे ही यदि सेकंड का आंसर ए हो गया तो ए के अंतर्गत जो भी है आप लिखेंगे, इसके अंतर्गत बी है तो बी को लिखेंगे, यहाँ पे जैसे डी है तो यहाँ पे डी लिखेंगे और आंसर लिखेंगे, यहाँ पे जैसे सी है तो यहाँ पे आंसर लिखेंगे। तो ऐसे ही आपको क्या करना है, लिखना है। पूरा पूरा क्वेश्चन लिखने की कोई जरूरत नहीं है, सिर्फ आप लिखेंगे बीचों बीच आप लिखेंगे आंसर नंबर वन जो भी है, ठीक है, ये एकदम बीच में रहना चाहिए, सेंटर में, है ना, थोड़ा सा वो आगे बढ़ गया है, लेकिन आपको क्या करना है, बीच में लिखना है, ब्लैक पेन में लिखेंगे। उसके बाद इनको आपको ब्लू पेन में लिखना है, सिर्फ हाईलाइट करना है, उसी जगह पे आप क्या करेंगे, ब्लैक पेन का यूज करेंगे। और उसके बाद जो भी टॉपिक्स है, टॉपिक लिखना है तो ब्लैक पेन में, उसके बाद आप जो भी चीजें लिखेंगे उसको आप ब्लू पेन में लिखेंगे, कंटेंट को, जैसे एंग्री लिखे हैं, जो भी आप आंसर लिखेंगे ऐसे ही आप सीक्वेंस से लिखेंगे। फिर एक दो लाइनें छोड़ेंगे, उसके बाद आप आ जाएंगे आंसर नंबर वन के सेक्शन बी में। जैसे यह हमारा सेक्शन बी है तो आप क्या लिखेंगे, आंसर नंबर वन सेक्शन बी, ठीक है। उसके बाद आप फिर क्या करेंगे, ऐसे ही आप नंबरिंग करेंगे। अब नंबरिंग करने के बाद ये जो ब्लैंक है देखिए, fill in the blanks using correct choice, इनमें से आपको चॉइस करके करेक्ट आंसर को लिखना होता है ब्लैंक में। तो आप पूरा पूरा ऐसे Sohan is blank only son of mister Sharma ऐसा लिखने की जरूरत नहीं है।
आप सिर्फ क्या यहाँ पे क्या आना है, ब्लैंक में क्या आना है, उसी को आप सीधा डायरेक्ट लिखेंगे। जैसे ब्लैंक में आना है द, तो आप यहाँ पे लिखेंगे सीधा द। हमारा जो आंसर होगा वो क्या होगा, द। तो यहाँ पे वन टू, जैसा मैंने देखा दिखाया अभी, जैसे ऐसी वन टू थ्री ऐसे नंबरिंग करेंगे। अब जो आंसर है उसको आप यहाँ पे ऐसे लिखते जाएंगे। जैसे द है तो द लिख देंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप क्या करेंगे, लिखेंगे भाई। तो ये हो गया हमारा आंसर, ऐसे ही आपको लिखना होगा। तो जो भी आंसर है उसको आप सीक्वेंस से फिर से लिखेंगे और इस तरह से सेक्शन बी कंप्लीट। अब सेक्शन बी कंप्लीट होने के बाद अब हम आ गए सेक्शन सी में, match the columns to make meaningful sentences. इसमें क्या करना है, मैच करना है सेंटेंसेस को और मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना है। अब क्या करेंगे, कॉलम ए कॉलम बी ऐसी आप बना लेंगे। अब उसके बाद आप फिर से वही नंबरिंग करेंगे वन टू थ्री फोर फाइव और इसमें आप लिख देंगे she was so tired I waited for my friend. इसको आप लिख सकते हैं, नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा, लेकिन लिख लीजिए, ठीक है। अब इसको लिख लिए। अब इसका जो आंसर है शी वाज सो टायर्ड, अब इसका जो आंसर है वो कौन सा है, इनमें से कौन सा है, तो इनमें से कौन सा है, जैसे that she could not run, ये हमारा आंसर है। तो आप इसके जस्ट सीधे में इसको आप लिखेंगे ऐसे that she could not run, ऐसा। जैसे ये हो गया, तो इसका जो आंसर होगा उसको आप इसके सिद्ध में लिखेंगे। इसका जो आंसर होगा उसके जस्ट सिद्ध में, इसका जो आंसर होगा वो इसके जस्ट सिद्ध में, इसका जो आंसर होगा वो जस्ट इसके सिद्ध में। हम ऐसा नहीं करेंगे जैसे हम लोग करते थे एग्जाम में कि इसका आंसर ये हो गया, ऐसा हो गया, ऐसे ऐसे मिलाने वाला काम नहीं करना है, ठीक है। ये काम, इससे क्या होता है कि ये जो चीज़ें हैं वो एकदम बेकार दिखने लगती है और ऐसे में आपके नंबर्स कर सकते हैं। तो जिसका जो आंसर होगा उसके जस्ट सिद्ध में आपको लिखना है। तो ये एक तरीका है जिसमें आप बहुत अच्छे से लिख सकते हैं और अच्छे नंबर्स प्राप्त कर, प्राप्त कर सकते हैं। ये पांच नंबर के आपके आने वाले हैं और इस तरह से आपके कितने नंबर के हो गए, पंद्रह नंबर के आपके हो गए। अब इसके बाद आप आएंगे यहाँ पे आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। ये आपके questionanswer के questionanswer है, कहाँ से है, प्रोज से है। ये आपके चार क्वेश्चंस आने वाले हैं और बारह नंबर के आएंगे। हो सकता है कि यदि आपको एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा क्वेश्चंस दे दिए और यहाँ पे लिखा गया एनी फोर एनी फाइव जो भी है, एनी फोर ही आने हैं, तो एनी फोर आ गया, तो आपको एनी फोर ही करने हैं, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करने हैं, ठीक है। जितना कहा जाए उतना ही। तो यहाँ पे फोर ही क्वेश्चन है तो फोर ही क्वेश्चन आपको बनाने हैं। और ये जो questionanswer है ये आपके तीन तीन नंबर के, एक एक क्वेश्चन में तीन अंक है, तो उसके अकॉर्डिंग आपको लिखना है दो से तीन लाइनों में, ज़्यादा नहीं लिखना है, बहुत ज़्यादा लंबा नहीं खींचना है और नहीं एकदम शॉर्ट में भी नहीं लिखना है। तो टेंस के according, active voice passive voice के अकॉर्डिंग आप जो है प्रेपोजिशंस का यूज़ करके, कंजंक्शन का यूज़ करके आप लिख सकते हैं। हाँ, अगर आपको questionanswer याद है तो आप याद किए हुए को लिख सकते हैं, यदि याद नहीं है तो आप अपने वर्ड्स का यूज़ करके आप लिख सकते हैं। जैसे एग्जांपल है, जैसे व्हाट इज पैट्रियटिज्म, अब पैट्रियटिज्म क्या है, देशभक्ति क्या है, अब इसके बारे में तो आप जानते ही हो।
हालांकि आप, यदि आप याद किए हो तो याद किए को लिख सकते हो, यदि याद नहीं है तो आप अपने अकॉर्डिंग भी लिख सकते हो। तो इस तरह से आप तीन लाइन, दो लाइन, चार लाइन में आप लिख सकते हो, ठीक है। अब इसके बाद एक और questionanswer है जो कि आपके पोइट्री से है। ये आपके दस नंबर के आएंगे, दो दो नंबर के पांच क्वेश्चंस आएंगे और पांचों क्वेश्चंस को आपको बनाने हैं। अब इसके जो आंसर रहेंगे वो थोड़ा से कम रहेंगे, इसको आपको एक या फिर दो लाइनों में आपको कंप्लीट कर देना है। ये डिपेंड करता है कि कौन सा क्वेश्चन है। हाँ, यदि आप चाहते हैं तीन लाइन भी लिख सकते हैं, चार लाइन भी लिख सकते हैं, यदि आपको याद है, ठीक है। तो कोशिश करिए कि आप एक दो तीन लाइन में कंप्लीट कर दें, ठीक है। तो इस तरह से ये आपका आंसर हो जाएगा। फिर हम देख लेते हैं पैराग्राफ राइटिंग। पैराग्राफ राइटिंग जिसमें आपको कुछ क्लूज दिए जाएंगे, हिंट्स दिए जाएंगे, वर्ड्स दिए जाएंगे, तो उसी के अकॉर्डिंग आपको लिखना होता है। ये आपके चार नंबर के आएंगे। अब इसमें से देखिए दो ठो है, अब दोनों में से आपको किसी एक को बनाना है जिसके बारे में आप बहुत अच्छे से लिख सकते हैं। ऐसा नहीं करना है कि दोनों को आप लिख लिए। और ट्राई करिए कि ऐसे, जो क्वेश्चंस है, ऐसे क्वेश्चंस को आप एक ही पेज में लिखिए, दो पेज में मत लिखिए, ठीक है, क्योंकि ये पैराग्राफ राइटिंग है। तो ये हो गया। यदि आप चाहते हैं पैराग्राफ राइटिंग को कैसे लिखे, किस तरह से लिखे, तो इससे रिलेटेड मैंने सेपरेट वीडियो बनाए हुए हैं। जितने भी टॉपिक्स हैं इन, इतने इन टॉपिक्स के मैंने हर एक टॉपिक्स के सेपरेट वीडियोस बनाए हुए हैं, आप चाहें तो जाकर के देख सकते हैं। तो इसको कैसे लिखना है, कितना लिखना है, इसके बारे में मैंने बताया हुआ है। और उसके बाद देखिए ये हमारा आ गया क्या, read the following passage carefully, answer the question. ये हमारा है क्या, seen passage. Seen passage it means पठित गद्यांश। अब पठित गद्यांश वो गद्यांश है जिसे हमने ऑलरेडी लेसन में पढ़ा हुआ है, सीन किया हुआ है। अब इसको अलग से पढ़ने की जरूरत भी नहीं पड़नी चाहिए, क्यों? क्योंकि हमने साल भर इसे पढ़ा हुआ है। तो सीन पैसेज ये है आपका दिया हुआ है और इससे रिलेटेड आपको क्वेश्चंस दिए हुए रहते हैं। अभी जो क्वेश्चंस है इन क्वेश्चंस के आंसर्स आप दे सकते हैं, आपको पैसेज पढ़ने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। लेकिन फिर भी यदि डाउट है तो आप इस पैसेज को एक बार देख सकते हैं। लेकिन मैं तो यही कहूंगा कि आप सबसे पहले क्वेश्चन को देखिए और क्वेश्चन के आंसर्स आप अपने आप से ढूंढिए, क्योंकि ये सीन पैसेज है, क्योंकि इसको आपने पहले से ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, ठीक है। तो इसमें भी आप क्या करना है, एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन में आप आंसर दे सकते हैं, ज़्यादा ज़्यादा लिखने की जरूरत नहीं है। अब उसके बाद आ जाते हैं हम डू एज डायरेक्टेड में। अब देखिए यहाँ पे एनी फाइव कहा गया, एनी फाइव मीन्स कोई भी पांच, तो कोई भी पांच कहा जा रहा है मीन्स कोई भी पांच ही आपको करना है। इसमें जैसे कि छह क्वेश्चन है तो छह क्वेश्चन में आपको नहीं करना है, पांच कहा जा रहा है इट मीन्स पांच ही लिखेंगे। तो यहाँ पे जैसे आपको लगता है कि वन अच्छा बन रहा है, टू अच्छा बन रहा है, थ्री में थोड़ी सी डाउट है, तो इसको छोड़ दीजिए, चौथा, पांचवा, छठवा को करिए, ठीक है, ऐसे ही करिए। और ऐसा मत करिए कि हाँ मुझे तो पूरा छह का छह आता है, मैं तो छह का छह बनाऊंगा, ऐसा नहीं करना है। आपको अपनी होशियारी यहाँ पे नहीं दिखानी है, जितना कहा जा रहा है उतना ही लिखना है, एक्स्ट्रा लिखने की जरूरत नहीं है। इससे क्या होगा कि आपका ही टाइम वेस्ट होगा और साथ ही साथ हो सकता है कि आपकी कोई चीज़ें कोई गलत हो जाए, तो जो चेक करने वाले हैं वो लास्ट को ही काटेंगे, और हो सकता है कि आपका लास्ट एकदम अच्छा बना है, सही सही बना है और इधर आपको डाउट है, तो ऐसे में क्या होगा कि आपका सही वाला भी कट जाएगा और जो गलत होगा उसमें भी आपको नंबर नहीं मिलेगा। तो ऐसा नहीं करना है, आपको जो आपका बेस्ट बन रहा है उसी के अकॉर्डिंग आपको बनाना है। एंड do as directed के मैंने ढेर सारे वीडियोस बनाए हुए हैं, आप चाहें तो आप जा करके देख सकते हैं। मैंने do as directed के वीडियो में आपको एकदम डिटेल से समझाया हुआ है। तो इस तरह से आप do as directed को बड़ी आसानी से बना सकते हैं। ये आपकी ग्रामर है, वॉइस है, नरेशन है, है ना, प्रेपोजिशन है, आर्टिकल से रिलेटेड होते हैं। अब हम देख लेते हैं next. You are Ankita Sen, the secretary of your school, write uh, a to be a note to be put upon school notice board inviting names of students interested to participate in the debate competition. ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, ये एक नोटिस राइटिंग है और नोटिस राइटिंग के मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है। तो कैसे लिख सकते हैं, किस तरह से लिख सकते हैं, उसके बारे में मैंने डिस्कस किया हुआ है। तो इसमें क्या करना है, इसमें भी दो चीज़ें आपको दी हुई है और इनमें से आपका कौन सा अच्छे से बन सकता है उसी को आपको बनाना है। और इसको भी आप ट्राई करिए कि इसको भी आप एक ही पेज में लिखेंगे, दूसरा पेज में नहीं लिखेंगे। यदि आप पेज चेंज करते हैं तो आप जो है नीचे में यहाँ पे आप लिख सकते हैं पीटीओ। ठीक है, पीटीओ यदि आप लिखते हैं तो सामने वालों को पता चल जाता है कि हाँ, ये जो, जो बालक है या बालिका है वो चाह रहा है कि अगले पेज में इन्होंने और भी लिखा हुआ है, तो वो देख सकते हैं। ठीक है, तो ऐसे ही आपको लिखना होगा और आप चाहे तो हर पेज में ऐसे ही लास्ट में आप लिख सकते हैं पीटीओ। इससे क्या होता है कि इफेक्ट पड़ता है, जो सामने वाला है वो जान जाता है कि आपने क्या दिखाना चाहा, यानी आप आगे और कुछ भी लिखे हुए हैं और भी आपने क्वेश्चंस बनाए हुए हैं। इसके बाद अब आ जाती है एप्लीकेशन राइटिंग की, एप्लीकेशन लेटर या फिर ईमेल राइटिंग की। ठीक है, तो एप्लीकेशन कैसे लिखना है, किस तरह से लिखना है, लेटर कैसे लिखना है, लेटर एप्लीकेशन होता क्या है, ठीक है, उसके बारे में मैंने सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है। तो इसमें भी आपको क्या करना है, एक ही पेज में लिखना होता है जो आपका बेस्ट बने, तो अथवा करके इसमें भी आएगा आपका चार नंबर का रहेगा और इसमें आपको कैसे लिखना है, किस तरह से लिखना है, इस पर डिपेंड करता है। हालांकि यदि आपको याद भी नहीं है, आप कुछ भी नहीं जानते, एकदम नया सा आ गया, तो भी आपको फॉर्मेट को ही लिखना है। फॉर्मेट में आप जो भी चीज़ें हैं उस फॉर्मेट को आप लिखेंगे तो भी आपको नंबर मिल सकते हैं। हालांकि चार के चार नंबर नहीं मिलेंगे, लेकिन कुछ नंबर मिल जाएंगे, दो नंबर, एक नंबर, तीन नंबर। ठीक है, तो छोड़ना नहीं है, छोड़ना तो किसी भी क्वेश्चन को नहीं है, आप कम से कम फॉर्मेट को लिख करके आएंगे तो भी आपको नंबर मिल सकते हैं। तो इस तरह से आप लिखेंगे और अपने वर्ड्स का यूज करेंगे, याद है तो याद वाला लिखेंगे, तो ऐसे ही आपको लिखना होगा। अब एप्लीकेशन राइटिंग के बाद बात आती है एसे राइटिंग की। अब एसे राइटिंग आपके आठ नंबर के आने हैं। अब आठ नंबर के आने हैं तो कैसे लिखना है, किस तरह से लिखना है, इसके बारे में मैंने सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, उसमें आप, मैंने डिटेल में बताया कि कौन-कौन से एसेज आपके एग्जाम में आ सकते हैं, उनके आने के चांसेस हैं।
और आपको कैसे लिखना है। तो इस तरह से आपके चार या पांच एसेस दिए रहेंगे, उनमें से आपको एक एसे को ही लिखना है जिसको आप बेस्ट लिख सकते हैं। अभी जो एसे है, एसे को कैसे लिखना है, किस तरह से लिखना है, तो सबसे पहले आप सिनोप्सिस लिखेंगे, रूपरेखा बनाएंगे, उसमें आप सबसे ऊपर में आप टॉप में लिखेंगे इंट्रोडक्शन एंड लास्ट में लिखेंगे कंक्लूजन। बीच में जो बॉडी है उसमें आप जो भी चीज़ें आप डाल सकते हैं, जो भी आपको लगता है कि इंपॉर्टेंट है, पॉइंट्स है, उन सारी चीज़ों को आप लिख सकते हैं। तो सात आठ नौ पॉइंट में आप लिख सकते हैं, छः सात आठ नौ पॉइंट, ये मीडियम पॉइंट्स है, इतने पॉइंट्स में आप लिख सकते हैं। और इसमें जो है वर्ड लिमिटेशंस रहते हैं लगभग ढाई सौ वर्ड्स, तो ढाई सौ तीन सौ वर्ड्स के आसपास आप लिख सकते हैं। आप चाहें तो थोड़ा बहुत ज़्यादा कम भी लिख सकते हैं, लेकिन मैं आपको सलाह दूंगा कि आप जब एसे लिख रहे होते हैं तो एसे को आप सबसे लास्ट में लिखें। क्यों? क्योंकि उस समय हमारा जो कंसंट्रेशन रहता है, हमारा जो माइंड है वो एकदम उस समय कॉन्सेंट्रेट हो जाता है, हमारा जो माइंड है वो एकदम कॉन्सेंट्रेशन में रहता है, एकदम ध्यान केंद्रित हो जाता है उस समय। तो इसलिए आप चाहें तो उस समय क्या करेंगे, जो एसेज है उसको आप सबसे लास्ट में लिखेंगे। और एसे को लिखने में क्या होता है, बहुत टाइम लगता है, लगभग बीस मिनट, पच्चीस मिनट, आधा घंटा का भी समय लग सकता है। ये डिपेंड करता है आपकी स्पीड के ऊपर। तो इस तरह से आप एसे को सबसे लास्ट में लिखिए तो ज़्यादा अच्छा होगा। और उससे पहले आप लिख लीजिए इसको, ये क्या है, अनसीन पैसेज। अभी जो अनसीन पैसेज है ये आपके आठ नंबर के आने वाले हैं और मैंने बताया हुआ है कि अनसीन पैसेज को यदि आप लिखेंगे, आपको एग्जाम हॉल में क्वेश्चन पेपर को पढ़ने के लिए पंद्रह मिनट का एक्स्ट्रा टाइम मिलता है। उस टाइम में आप चाहे तो आप अनसीन पैसेज को आप एक बार पढ़ सकते हैं। लेकिन पढ़ना कैसे है, किस तरह से पढ़ना है, सबसे पहले आप क्वेश्चन को पढ़िए। क्वेश्चन को पढ़ करके आप जब पैसेज को देखेंगे तो ऐसे में क्या होगा कि आपका जो दिमाग है वो कॉन्सेंट्रेट हो जाएगा और आप क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आप पैसेज को पढ़ेंगे और उस समय आप जो है चीज़ों को अच्छे से समझेंगे और जो भी आपको आंसर मिलेगा उसको आप हल्का से पेंसिल में आप जो है टिक लगा करके रख सकते हैं ताकि आपको आंसर खोजने में आसानी होगी। और इस तरह से आप अनसीन पैसेज को भी आप बना सकते हैं। लेकिन सबसे लास्ट में आप किसको बनाएंगे, एसे राइटिंग को। ठीक है, तो इस तरह से आप अच्छे से पढ़ाई करिए, हमेशा पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, हंसते रहिए और परीक्षा से बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि परीक्षा आपकी लाइफ में आती रहेंगी, आपको परीक्षा दिलानी ही रहेंगी और इसलिए आप पढ़ाई करते रहिए, हमेशा आगे बढ़ते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। मैं मिलूंगा एक इंटरेस्टिंग लेसन के साथ नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। तब तक के लिए धन्यवाद।